आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube क्लासेस पे। आज हम लोग बात करेंगे Microbial fuel cell की, जो कि science & Technology का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि Upsc के एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं Microbial fuel cell. तो सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर Microbial fuel cell है क्या, इसके इंपॉर्टेंस क्या है और ये किस फील्ड में यूज होते हैं और इसके अप्लीकेशन क्या है और फाइनली अप्लीकेशन के साथ साथ ये कैसे काम करता है ये भी जानेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो what is Microbial fuel cell? तो Microbial fuel cell को हम बोलते हैं बायोलॉजिकल फ्यूल सेल। सिंपल सी बात है, बायोलॉजिकल फ्यूल सेल। इसको बायो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रोकेमिकल डिवाइस भी बोला जाता है। बायो मतलब बायोलॉजी से रिलेटेड, यानी जिसमें बैक्टीरिया या इन चीज़ों का इन्वॉल्वमेंट है यहाँ पर। इलेक्ट्रोकेमिकल यानी केमिकल के हेल्प से आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं उसमें, ठीक है। तो इसमें होता क्या है जनरली कि जो बैक्टीरिया होता है वो बैक्टीरिया ऑर्गेनिक वेस्ट, यानी जो ऑर्गेनिक वेस्ट होता है, जैसे कि आप बोल सकते हो जिसमें कार्बन की मात्रा हो, सब्जियाँ या जो भी वेस्ट वाटर है जैसे नाले का पानी, गंदे पानी, उसको हम ट्रीट करते हैं इस बैक्टीरिया के हेल्प से। यानी बैक्टीरिया उसको ऑक्सीडाइज करता है और ऑक्सीडाइज करके क्या प्रोड्यूस करता है, इलेक्ट्रिक करंट। तो इस तरह इलेक्ट्रिक करंट जो पैदा होता है ना, वो एक रिन्यूएबल एनर्जी है, जिसके कारण एटमॉस्फेयर में ना कोई पॉल्यूशन होगा। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिशियल है हमारे लिए और बहुत से कंट्री में इसको फॉलो भी किया जा रहा है। देखिए कैसे ये काम करता है हम ये जानेंगे। Working of microbial fuel cell. तो देखो, वर्किंग जानने से पहले सबसे पहले आप ये समझ लो कि जब भी किसी वायर में इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है तो उसमें करंट पैदा होती है, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही कहानी होगा, इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होगा और उस इलेक्ट्रॉन से हमें करंट पैदा होगा। तो कैसे इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होता है, तो सबसे पहले आप अपने स्क्रीन पे एक फिगर देख रहे होगे, इसको बोलते हैं Microbial fuel cell. तो इसमें दो चैम्बर होंगे, एक एनोड वाला चैम्बर होगा, एक कैथोड वाला चैम्बर होगा, और वो किसी मेम्ब्रान से अलग होगा, जिस मेम्ब्रान का नाम क्या है, कैसायन स्पेसिफिक मेम्ब्रान। बीच में एक मेम्ब्रान होगा झिल्ली टाइप का, वो एनोड और कैथोड को अलग किया होगा। तो जो माइक्रोब्स होते हैं ना, माइक्रोब्स मतलब स्मॉल ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया, जो माइक्रो बहुत छोटे छोटे होते हैं, वो एनोड पे होते हैं, यानी एनोड वाले साइड में होते हैं। वहाँ पे क्या होता है कि अभी कोई भी आपका ऑर्गेनिक वेस्ट है, जैसे कि सीवेज है, पानी है, नाला है, ठीक है, यानी जो भी गंदे चीज़ है, यानी ऑर्गेनिक वेस्ट, उसको ये क्या करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा। यानी उसको ऑक्सीडाइज मतलब उसको ऑक्सीडेशन करेगा उस ऑर्गेनिक वेस्ट का। जैसे ही ऑक्सीडेशन होगा तो उसमें क्या होता है कि ऑक्सीडेशन में किसी चीज़ का इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाता है। अगर आपसे बोलूँ मैं जनरल भाषा में कि ऑक्सीडेशन है क्या, तो ऑक्सीडेशन सिंपल सा मतलब यह है कि किसी भी सब्सटेंस से उसका इलेक्ट्रॉन का बाहर निकलना, वो ऑक्सीडेशन कहलाता है, या ऑक्सीजन का उसमें जुड़ना ऑक्सीडेशन कहलाता है। तो यहाँ पर सिंपल सा क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन उस ऑर्गेनिक वेस्ट से बाहर निकलेंगे, जिसके कारण जैसे ही किसी चीज़ से इलेक्ट्रॉन आप बाहर निकालते हो तो उस पर क्या प्रोड्यूस होता है, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन जैसे ही ये बाहर निकलेंगे, तो इलेक्ट्रॉन जैसे ही बाहर निकलेंगे तो इलेक्ट्रॉन पे है क्या, निगेटिव चार्ज, और वहाँ पे आपने कौन सा एनोड रखा है, एनोड। एनोड किसका होता है, प्लस का। तो ये इलेक्ट्रॉन किस पे चले जाएंगे, एनोड पे। किस पे चले जाएंगे, एनोड पे। और जो वहाँ पर आपका प्रोटॉन्स होगा, वो प्रोटॉन्स पैदा होगा उस ऑर्गेनिक वेस्ट से, वो इस मेम्ब्रान को क्रॉस कर कैथोड पर चला जाएगा, ठीक है। तो जो ये इलेक्ट्रॉन है ना, ये इलेक्ट्रॉन एनोड पे थे, बार बार इलेक्ट्रॉन आएंगे एनोड पे, बार बार इलेक्ट्रॉन आएंगे, जिसके कारण क्या होगा कि एनोड पे इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा, और जैसे ही बाहर निकलेगा तो अगर आप सर्किट वहाँ पे लगा दो या कुछ बल्ब लगा दो तो आपको देखोगे कि वहाँ पर करंट के कारण वो बल्ब जल रहा है, यानी इस इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट के कारण। तो बस यही सिंपल सा एक तरीका है इसमें कि होता क्या है कि दो चैम्बर्स होते हैं, एक एनोड एक कैथोड। एनोड वाले साइड में क्या होता है कि आपका माइक्रोब्स होता है, बैक्टीरिया, और वहाँ पे ऑर्गेनिक वेस्ट जैसे कि सीवेज का पानी और भी कुछ जैसे कि ऑर्गेनिक वेस्ट में आपकी सब्जियाँ सड़े हुए, ठीक है, इन सब चीज़ों को ये सड़ाता है। लेकिन एक चीज़ याद रखना है यहाँ पर कि ये जो आपका मीडियम होगा वो एनारोबिक मीडियम होगा, यानी जो ये बैक्टीरिया होंगे ये बिना ऑक्सीजन के प्रेजेंस में काम करेंगे, यानी वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ऑक्सीजन होता है तो वहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस हो जाएंगे, जिसके कारण वो बेनिफिशियल नहीं होगा। लेकिन जैसे ही आप एनारोबिक मीडियम लोगे, एनारोबिक मतलब ऑक्सीजन ना हो तो एनारोबिक मीडियम में होना चाहिए, जिसके कारण वहाँ पर प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा, जो ये माइक्रोब्स होंगे एनारोबिक मीडियम होंगे। तो यही इसका एक फंक्शन था जिसके कारण इलेक्ट्रिसिटी ये माइक्रोब्स पैदा कर रहे थे। अब इसके एडवांटेज क्या है, फ़ायदे क्या हैं, हम वो सब चीज़ें जानते हैं। सबसे पहला चीज़ एडवांटेज, आप इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर सकते हो इस माइक्रोब के हेल्प से, जो कि ये माइक्रोब क्या होगा, सेल्फ रेप्लिकेट, यानी अपने आप को वो बार बार रेप्लिकेट करता जाएगा और पावर बार बार आपको मिलता जाएगा, ठीक है। बस वहाँ पे फूड सोर्स यानी जो आपका वेस्ट वाटर है या ऑर्गेनिक वेस्ट है वो बार बार अवेलेबल होना चाहिए, जिसके कारण बैक्टीरिया उसे खाएगा, इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होंगे, फिर करंट पैदा होगा, फिर बैक्टीरिया भी वहाँ पर रेप्लिकेट होते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, और इससे पॉल्यूशन भी नहीं होता है, यानी कोई पॉल्यूशन का डर नहीं है, जिसके कारण हमारा ग्लोबल वार्मिंग नहीं बढ़ेगा। कि जैसे बहुत से एरिया हैं जहाँ पर स्केर्सिटी ऑफ वाटर होती है, यानी ड्रॉट प्रोन रीजन जहाँ पर सूखा होता है, तो उस एरिया में ये बड़ा बेनिफिशियल है कि आप वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर सकते हो इस माइक्रोब के हेल्प से, और लोगों का लाइफ डेवलप हो सकता है। अब इसका अप्लीकेशन क्या है, अप्लीकेशन हम जानते हैं, तो अप्लीकेशन क्या है, फर्स्ट है वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट, यानी कचड़े के नाले के पानी को आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं और उससे हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। और यहाँ पे एनारोबिक डाइजेशन होगा, मैंने पहले ही बोला था कि एनारोबिक यानी एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में ये प्रोसेस होगा, और ये करीब एक टेम्परेचर होता है जिसमें ये काम करता है, यानी थर्टी डिग्री सेल्सियस से थोड़ा ऊपर टेम्परेचर होना चाहिए तभी ये काम करेगा आपका वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट वाला। सेकंड डिसैलिनेशन, अगर आप चाहते हो कि किसी समुद्र या किसी वाटर बॉडी से नमक हटाना है तो आप बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी लगाते हैं, जिसके कारण हम नमक को वहाँ से हटाते हैं। लेकिन जब भी हम एम एफ सी यूज़ करेंगे तो बाहर से कोई इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट ही नहीं होगी। M F C self electricity produce करके उस नमक को उस पानी से हटा सकता है, यानी डीसैलिनेशन करने में भी हमारा Microbial fuel cell मदद कर सकता है। हाइड्रोजन प्रोडक्शन में भी ये यूज कर सकता है, इसको हम बायोसेंसर के रूप में भी यूज कर सकते हैं। आखिर ये बायोसेंसर है क्या? बायोसेंसर उनको बोलते हैं जो किसी चीज़ को डिटेक्ट करके बताते हैं, यानी उस चीज़ में कौन सा केमिकल कितना अमाउंट में है। जैसे कि अगर आप बात करो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, इसमें होता है क्या है कि कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, यानी ऑक्सीजन के प्रेजेंस में किसी चीज़ को ब्रेक डाउन करते हैं, तो वो पानी में रहते हैं, तो पानी में उन्हें कितना ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है वो भी हम बायोसेंसर के हेल्प से पता करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बायोसेंसर क्यों काम करेगा, ये बायोसेंसर की तरह क्यों काम करेगा, तो आप जान रहे हो कि जो ये माइक्रोब्स है, इस माइक्रोब्स को खाने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए, तो ऑर्गेनिक मैटर चाहिए। ऑर्गेनिक मैटर कितना उस पानी में प्रेजेंस है, इस आप माइक्रोब्स के हेल्प से पता कर सकते हैं। यानी जो ये हमारा एम एफ सी है, माइक्रो फ्यूल सेल, उसके हेल्प से आप बता सकते हो कि जो ये वेस्ट वाटर है, यानी जो नाले का पानी है उसमें कितना सॉल्यूट का कंसंट्रेशन है। इसी तरह ये बायोसेंसर है। सेंसर मतलब सूचक, यानी सूचना देता है कि कौन सा चीज़ कितना अमाउंट में प्रेजेंट है किसी चीज़ में। तो यही बायोसेंसर की तरह आपका एमएफसी भी काम करेगा। तो फाइनली निष्कर्ष क्या निकलता है, एमएफसी में ज़्यादा रिसर्च की आवश्यकता है, जिसके कारण क्या हो कि भविष्य में आप इफिशियंट एनर्जी बना सको, ज़्यादा अमाउंट में एनर्जी और बेटर एनर्जी बना सको और लोगों का लाइफ सस्टेन हो सके उन एरिया में जहाँ पर पानी की बहुत कमी है, ड्रॉट प्रोन रीजन्स में, और जहाँ पर बेसिक कम्युनिटी जैसे कि वहाँ पर कुछ सुविधाएँ नहीं है जिसके कारण वो इलेक्ट्रिसिटी को गेट नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ पर हम इन सब चीज़ों का यूज करके और उनके इन्वायरमेंट को पॉल्यूशन फ्री बना सकते हैं इन सब चीज़ों के हेल्प से। तो सबसे बेसिक चीज़ ये रहा कि यह एक रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है और जिसके कारण हमारा इको फ्रेंडली भी है हमारा एमएफसी। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको पसंद आए तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद।